सपा के मोहम्मद हसन विधायक हमारे साथ हैं। विधायक जी, ये काली लिबास विरोध स्वरूप आजम खां के समर्थन में माना जा रहा है।
देखिए, हम उस हर मजलूम के समर्थन में हम लोग खड़े हुए हैं और आजम साहब हों, चाहे अब्दुल्ला हों, चाहे न जाने और भी हमारे विपक्ष के भी विधायक हों, अगर जनहित की समस्याओं को उठाने के लिए उनकी विधायकी का खतरा होगा और उनकी विधायकी चली जाएगी तो विधायक किस बात के हैं? हम जनता के लिए चुन के आते हैं, तीन तीन लाख चार चार लाख वोटों वाली विधानसभा से हम लोग को जनता अपने इस विश्वास और भरोसे पर चुनती है कि हमारी जायज़ समस्याओं को लेकर सड़क से सदन तक ये विधायक लड़ेगा। और जब विधायक को इस बात का डर हो जाएगा कि सड़क पर बैठकर हम जनता की आवाज़ को बुलंद करेंगे तो हमारे ऊपर मुकदमा हो जाएगा और फास्ट ट्रैक पे ए, ए, केस चलाकर हमको एमपी एमएलए कोर्ट में छोटी सी अदालत में हमारे ऊपर जब फैसला आ जाएगा तो हमारा हमारा जो प्रिविलेज है हमको अपीलांट कोर्ट में सेशन में जाने का, हाई कोर्ट में जाने का, सुप्रीम कोर्ट में जाने का, तो ये सारे कोर्टों को बाईपास करके अगर विधानसभा अध्यक्ष के माध्यम से हमारी विधायकी को खतरा हो जाएगा तो कार्यपालिका का सीना डबल हो जाएगा। और जब डबल सीना हो जाएगा तो जिस जनता ने हमको उम्मीद और भरोसे के साथ चुना है तो उस जनता के साथ भी विश्वासघात होगा।
तो ये जो ये जो काला लिबास है, ये जो शेरवानी है, ये उसी का प्रतीक है।
देखिए, आप इसको अपने नज़रिए से जो भी समझें, और जो जिसका हम तो ये कहते हैं कि ये प्रतीक शुरफाना है, ये शरीफों का प्रतीक है। इस इस शेरवानी को पहनकर हम लोग निकाह पढ़वाते हैं, शादियाँ करते हैं, बंधन में बनते हैं। ये प्रतीक जोड़े बनाने का है, ये प्रतीक मोहब्बत को बढ़ाने का है, ये प्रतीक कोई ऐसा प्रतीक नहीं जिसको आप नेगेटिविटी में लें।
तो इसका पॉजिटिव संदेश और आप क्या देना चाहते हैं?
पॉजिटिव संदेश ये है कि हम लोग जनहित की समस्याओं को एक साथ, एक कपड़े, एक यूनिफॉर्म ड्रेस में पहनकर जनता की आवाज़ को सड़क से सदन सदन तक, जिसलिए हमको जनता ने चुनकर यहाँ भेजा है, बुलंद करेंगे। और आज हम लोग ने फैसला किया है कि शेरवानी पहनकर सारे विधायक एकजुटता का एक संदेश देंगे।
अरे मैं नहीं, जब बॉस बॉस ने बोल मैं
अच्छा, ये बताइए नवाब जान साहब, ये ये शेरवानी पहनने का क्या उद्देश्य है?
सॉरी,
ये पूरी शेरवानी पहन के ऐसा तो कोई आता नहीं है, मतलब
शेरवानी लिबास है भाई, शेरवानी लिबास है पहनने का।
तो आप बच क्यों रहे हैं?
अरे बचने की बात नहीं, मैं बात कर रहा हूँ अभी।
नहीं, मतलब आप भाग क्यों रहे हैं? मतलब जवाब दीजिए ना, हम जानना चाहते हैं और दर्शक और आपके वोटर भी जानना चाहते होंगे नवाब जान साहब कि आखिर इस शेरवानी पहन के बजट के दिन आने का क्या उद्देश्य है?
चलिए भैया भैया।
नवाब जान साहब, ये हम जानना चाहते, नवाब जान साहब विधायक हैं लेकिन जवाब नहीं दे रहे हैं।
मैं सदन सदन शुरू हो गया है, बजट का शुरू हो गया, मैं जा रहा हूँ।
नवाब जान काली शेरवानी पहन के पार्टी के विधायक हैं, बोलने से साफ साफ बच रहे हैं कि आखिर क्यों पहना है हमने काली शेरवानी।
काली शेरवानी और कमाल अख्तर छात्र नेता विधायक हमारे साथ हैं। आखिर इस काली शेरवानी के बारे में कहा जा रहा है कि आजम खां और अब्दुल्ला की जो विधायकी गई है उसके विरोध स्वरूप राष्ट्रीय अध्यक्ष के नेतृत्व में आप लोग ये पहन के आए।
देखिए, ऐसा है, सदन के अंदर कोई भी पहनावा बैन नहीं है, तो अगर शेरवानी पहनी तो इसका अलग अलग मतलब नहीं लगाना चाहिए। ये तो एक पहनावा है और आज हम सब लोगों ने तय किया कि बजट का दिन है तो सब लोग शेरवानी पहन के जाएंगे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं।
काली शेरवानी
नहीं, काली कहाँ है? देखो काली कहाँ है?
हाँ, नीली है,
नीली है, वाइट भी है, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। ये एक पहनावा है। और अब जैसे आप पैंट शर्ट पहन रखिए,
ये ये खास ये खास पहनावा हमने तो अभी तक नहीं देखा
नहीं नहीं, आप देखो ना, बहुत सारे भारतीय जनता पार्टी के लोग, बसपा वाले लोग और दूसरे लोग अलग अलग तरह के पहनावे पहन के आते हैं।
एक साथ। अच्छा ये बताइए, आज इसके इस शेरवानी के मूल में क्या है?
इस शेरवानी के मूल में सिर्फ इतना है कि शेरवानी एक ट्रेडिशनल ड्रेस है, यूनिफॉर्म है, और आज इसी ट्रेडिशनल ड्रेस को हम लोग पहन के आए हैं।
ये तो बारात में हमने देखा है, हाँ, मुशायरे में देखा है, ईद के दिन देखा, माने बड़े पर्व, बड़े पर्व के दिन पहनते हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ईद के ईद के दिन पहनते हैं, ईद के दिन पहनते हैं, सदन में भी पहनते हैं, सदन के दिन भी पहनते हैं, ऐसा कुछ नहीं।
आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष तो कभी नहीं पहनते थे
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी क्यों नहीं पहनते? आपने देखा नहीं लॉन्ग?
इस तरह से, नहीं सत्र के अंदर तो हमने नहीं देखा,
नहीं, अब अब ये तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बताएंगे वो क्यों पहनते हैं, कैसे पहनते हैं।
मतलब कोई विरोध नहीं है,
अब राष्ट्रीय अध्यक्ष जी लाल टोपी नहीं पहनते, अब तुम कह रहे हो लाल टोपी क्यों पहनते हैं?
नहीं कोई नहीं, कोई विरोध के स्वरूप आप नहीं पहन के आए हैं।
हर सोशलिस्ट पहनता है।
आजम खां के,
नहीं, ये एक ये एक ट्रेडिशनल ड्रेस है, ट्रेडिशनल ड्रेस है और उसी के लिए पहनने पे कोई बैन नहीं है।
हाँ
यूनिफॉर्म है अपना, कोई भी आदमी पहन सकते हैं।
अच्छा चलिए, एक बड़ा सिंपल सा सवाल है, साफ साफ बता दीजिएगा, अब्दुल्ला आजम और आजम खां के साथ जो हुआ है उसके विरोध स्वरूप ये माना जा रहा है, ऐसा है या नहीं?
देखिए, ऐसा है, ये तो सारी दुनिया जानती है कि उनके साथ गलत हुआ है, इसे कोई कह नहीं सकता। लेकिन जहाँ तक मामला विरोध का है तो मैं नहीं समझता ऐसा कोई मामला है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।